हेलो आपका स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल कर आपने भी मोबाल ट्रेकिंग के बारे में ज़रूर सुना होगा या तो किसी मूवी या टेवी शोज में देखा होगा कैसे पुलिस एक क्रिमिनल का स्रिफ एक मोबाल नंबर से एक्जेक्ट लोकेशन ट्रेस कर लेती है त अगर पिनपोइंट आपको नहीं मिल सकता तो अगर जीपी एस वगएरा को ऑब टेकनलोजी है तो ऐसा हो सकता है मुमकिन है लेकिन सिफ मोबाल नंबर से ट्रेस कर पाना उयुक्त तो इसे किसमें पुलिस ट्रिएगुलेशन एक टेक्नलोजी का यूज करती है तो यह टेक फोन एकदम सिंपल सा फीचर फोन है उसमें आपने है जो किसम कर लगया हुआ है मान लो अगर उसे ट्रेक पुलिस कर रही है तो कैसे करेगी ट्रेंग लेशन टेक्नलोजी के द्वारा मान लो आप किसे एक लोकेशन पर हो उससे आपका जो मुबाइल टावर जो कनेक्टेड ह उसका जो नेट्वुक ले रहा है वो आप से एक किलो मीटर दूर है पुलिस को यह पता लगजा कि यह जो फोन है वो मुबाइल टावर की एक किलो मीटर की रेंज में है अब एक किलो मीटर तो कहीं भी हो सकता है इस तरब भी हो सकता है इस तरब भी हो सकता है एक जेक लोक तो नहीं ठोड़ा सा आइडिया मिल सकता है कि यहां पर भी है लेकिन अगर उस जगह पे तीन टावर लगे हुए है मोबाइल टावर लगए तो उसका लोकेशन जुन पाना एजी हो जाता है एकजेट हो जाता है लेकिन वह भी इतना एकजेट नहीं कि अगर मालो आपकिसी 10 म पाले की बिल्डिंग में हो तो उसका जो लोकेशन वागा वो बिल्डिंग की तरफ सो होगा लेकिन अब आप उस पका तो नहीं एक्जग तो नहीं हो सकता के भई दूसरे माले पर है तीसरे माले पर एसा तो एक्जग नहीं हो सकता लेकिन एक लोकेशन जरूर मिल जाता है त उसमें भी अनलेस अगर GPS ओन हो स्मार्टफोन ओन हो तभी उसका पता एक जेक्ट लगाए जा सकता है एकिन सिर्फ एक मोबाइल नंबर से किसी का एक जेक्ट लोकेशन पता कर पाना ना मुम्किन है तो आसा करता हूं यह आपको मोबाइल ट्रेंग के वीडियो आपको समझ मे अगया होगा अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर सकते हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तक तक के लिए जाए हैं